आँखें हमारे शरीर का बहुत ही अहम हिस्सा। इस खूबसूरत सी दुनिया को देखने के लिए हमें आँखों की ज़रूरत पड़ती है। इसीलिए ज़रूरी है कि हमारी आँखों की रोशनी स्वस्थ बनी रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं विभा गोयल आपके अपने चैनल KVS Coach में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने वाले हैं ऐसे फूड के बारे में जो हमारी आँखों की रोशनी को बढ़ाने में हेल्प करते हैं। हमारी आँखों की रोशनी अच्छी रहे इसके लिए हमें vitamin A, vitamin E, beta carotene element वाले फूड खाने चाहिए। तो आज हम उन्हीं फूड्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जिसके अंदर ये सभी तत्व मौजूद होते हैं। तो चलिए देखते हैं ऐसे कौन से फूड हैं जिनमें एलिमेंट पाए जाते हैं।
तो फर्स्ट फूड है आंवला। आंवला यानी गूसबेरी। जो गूसबेरी है वो विटामिन सी रिच होती है और, और एक एंटीऑक्सीडेंट की तरह हमारी बॉडी में काम करती है और इससे बहुत ही अच्छे न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी को मिलते हैं जो हमारी आँखों की रोशनी को तेज करने में हेल्प करते हैं। आधा कप पानी में एक चम्मच आंवले का रस मिलाकर सुबह और शाम पीने से आँखों की रोशनी तेज होने में बहुत हेल्प मिलती है। इसके अलावा आंवला चटनी, अचार, मुरब्बा, जूस किसी भी फॉर्म में लिया जा सकता है। सभी फॉर्म्स में ये आंवला बहुत ही फायदेमंद रहता है। नेक्स्ट है पपाया। पपाया यानी पपीता। पपीता भी हमारी आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है। ये मिनरल से भरपूर होता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं। पपीता में ऐसे एंजाइम मौजूद होते हैं जो हमारी आंखों की रोशनी बढ़ाने में बहुत हेल्प करते हैं। अगर सुबह सुबह उठकर खाली पपीता खाया जाए तो ये हमारी बॉडी को, हमारी सेहत को और हमारी आंखों को बहुत ही फ़ायदा पहुंचाता है। इसलिए हो सके तो रोज़ सुबह उठकर खाली पेट हमें पपीते का सेवन करना चाहिए। नेक्स्ट है आलमंड्स यानी कि बादाम। बादाम omega three fatty acid, vitamin E और एंटीऑक्सीडेंट के गुण वाले होते हैं। रात को बादाम भिगो दिए जाएं और सुबह उठकर खाली पेट इनका सेवन किया जाए तो बादाम बहुत फ़ायदा करता है। भीगे हुए बादाम में उसकी क्वालिटी, उसके गुण जो होते हैं वो इंक्रीज़ हो जाते हैं और हमारी सेहत को बहुत ही फ़ायदा पहुंचाते हैं। हमारी आंखों की रोशनी तेज करने में बहुत हेल्प करते हैं। इसके अलावा रात को भीगे हुए बादाम का पेस्ट बनाकर दूध में डालकर पीकर सोया जाए तो ये भी हमारी आंखों को बहुत फ़ायदा पहुंचाते हैं और इनके एंटीऑक्सीडेंट गुण जो हैं वो बहुत ही तेज़ी से काम करते हैं। इसीलिए बादाम का रात को दूध के साथ सेवन करना चाहिए या फिर सुबह उठकर भीगे हुए बादाम खाने चाहिए। नेक्स्ट है हरी पत्तेदार सब्जियां यानी कि ग्रीन वेजिटेबल्स। जो ग्रीन वेजिटेबल होती हैं इसमें ल्यूटिन, ज़ेक्सैंथिन ऐसे एलिमेंट होते हैं जो कि हमारी आंखों को सूरज की बुरी किरणों के प्रभाव से बचाते हैं। हमारी जो आंख का रेटिना है वो ल्यूटीन से बना हुआ होता है जब सूरज की हानिकारक किरणें हमारी आँखों पर पड़ती हैं तो उससे रेटिना डैमेज होने का खतरा रहता है। लेकिन अगर हम ऐसे फूड खाते हैं जिसमें भरपूर मात्रा में बीटा कैरोटीन और ल्यूटिन होता है तो वो रेटिना को हार्म होने से बचाता है, जिससे आँखों की रोशनी बनी रहती है। इसीलिए हमें हरे पत्तेदार सब्जियों का सेवन करना चाहिए। पालक, ब्रोकली, काले का जूस, ये एक बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट का सोर्स है। नेक्स्ट है गाजर यानी कि कैरेट। हम सभी जानते हैं कैरेट हमारी आँखों के लिए बहुत ही अच्छी होती है, क्योंकि इसमें विटामिन ए और बीटा कैरोटीन होता है और ये दोनों ही हमारी आँखों की रोशनी को बढ़ाने में बहुत हेल्प करते हैं। इसीलिए हमें गाजर को रो खाना चाहिए, इसका जूस बनाकर पीना चाहिए। कुछ लोग इसकी सब्जी भी बनाकर खाते हैं, बट सबसे ज़्यादा फायदेमंद ये रो खाने में है, यानी कि हम कच्ची गाजर सैलेड के फॉर्म में खाते हैं तो ये बहुत ही फ़ायदा करती है। इसके अलावा हम गाजर और आंवले का मिलाकर जूस बनाकर पीते हैं तो भी ये हमारी आँखों को बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। इसके अलावा आप इसमें नींबू का रस, संतरे का जूस मिलाकर भी पी सकते हैं। तो ये वो पाँच फूड हैं जो हमारी आँखों की रोशनी बढ़ाने में बहुत ही बड़ा की रोल प्ले करते हैं। इसके अलावा कुछ दादी माँ के नुस्खे भी हैं जिन्हें यूज़ करके हम अपनी आँखों की रोशनी बढ़ा सकते हैं। नंबर एक है do mustard oil massage on feet for ten minutes before sleeping. हमें रात को सोने से पहले अपने फीट पर, पैर के तलवों पर सरसों के तेल से मसाज करनी चाहिए। 10 मिनट तक लगातार हल्के हाथों से की हुई मसाज से हमारी आँखों की रोशनी तेज होने में हेल्प मिलती है। जिन्हें चश्मा लगा है या जिन्हें आँखों में बहुत थकावट फील हो रही हो, उस वक्त उन्हें अपने पैरों के तलवे पर हल्के गुनगुने सरसों के तेल से मसाज करनी चाहिए। नंबर दो है do five minute eye exercise daily in the morning after washing face. सुबह उठकर पहले ठंडे पानी से अपना फेस धोइए, उसके बाद पाँच मिनट तक आईज की कोई भी एक्सरसाइज कीजिए जो कि आपकी आँखों की रोशनी तेज करने में बहुत हेल्प करती है। आईज की एक्सरसाइज का मैंने एक वीडियो बनाया है, एक शॉर्ट भी बनाया है, जिसका लिंक मैं इस वीडियो में डाल दूंगी, आप उसे देखिएगा और देखिएगा कि आईज की एक्सरसाइज कैसे होती है। नंबर थ्री है wash your eyes with amla water और pour some drop of rose water in eyes. अपनी आँखों को आंवला के वाटर से धोना चाहिए और कुछ गुलाब जल की बूंदें अपनी आँखों में डेली डालनी चाहिए। इससे भी हमारी आँखों की थकावट दूर होती है और हमारी आँखों की रोशनी सही बने रहने में हेल्प करती है। नंबर फोर है do walk on green grass early in the morning for ten minutes. नंगे पांव चलने से, बेसिकली अगर आप नंगे पैर हरी घास पर सुबह सुबह दस मिनट तक वॉक करते हैं तो ये आपकी आंखों की रोशनी बढ़ाने में बहुत ही हेल्प करती है। इसीलिए कोशिश करें सुबह नंगे पांव हरी घास पर चलें।
और एक मैंने नुस्खा भी सुना है मेरी दादी माँ से कि हमें नंगे पाँव अगर उल्टा मतलब रिवर्स दिशा में चलते हैं तब और भी ज़्यादा अच्छी हेल्प मिलती है आंखों की रोशनी तेज होने में। तो फॉरवर्ड और बैकवर्ड डायरेक्शन दोनों में ही वॉक कीजिए। नंबर फाइव है do massage on forehead for five minutes with cow ghee. Cow ghee, गाय के घी से जो हमारे फोरहेड यानी जो कनपटियाँ बेसिकली जिसे बोलते हैं हम नॉर्मल लैंग्वेज में, कनपटी के ऊपर अगर हम गाय के घी से पाँच मिनट तक लगातार मसाज करते हैं हल्के हाथों से, तो जो हमारी आई की नर्व्स होती हैं ना, इन्हें बहुत रिलीफ फील होता है। वो आई नर्व्स जब रिलीफ फील करती हैं तो आंखों से थकावट दूर होती है, रेटिना रिलैक्स होता है और आंखों की रोशनी सही बनी रहती है। इसीलिए हमें पाँच मिनट तक काव घी से भी मसाज करनी चाहिए। ये वो पांच नुस्खे हैं जिन्हें हम अपनी अगर डेली रूटीन में अपना लेते हैं तो ये हमारी आंखों की रोशनी को तेज करने में, आंखों की थकावट दूर करने में हमारी बहुत हेल्प करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो का अपडेट जल्द ही मिल सके। Thank you, bye bye.